हेलो हाई चलिए मिलके बनाएं तो मैं हूँ शेफ गौरव एनफसी आई के ऑफिशल यूट्यूब चैनल तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ होली स्पेशल जो की है ठंड़ाई ठंड़ाई बनाने के लिए हमें चाहिए बदाम खस-खस छोटी लैची और मगज हमने इसको ओवरनाइट सो किया है यानि रात पर विगो के रखा है आप चाहें तो दो गहंटे में भी हो सकता है दो गहंटे में भी होने के बाद इसको हम ग्राइंड करेंगे इसका पेस्ट मनाएंगे जो बदाम है हमने चील लेने हैं विगो कर गरम पानी में विगो कर रखने हैं और चील लेने हैं तो चलिए अब हम बनाते हैं इसकी पेस्ट तो लीजिए रेडी है हमारी जो खसकस और काजू और मगज की पेस्ट आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी सौंफ भी डाल सकते हैं दो तीन काली मिर्च के दाने भी डाल सकते हैं सीट्स तो अब हमने अब पैन में हम इसे स्टेन करेंगे अगर आपके पास मर्मल का कपड़ा हो घर में तो इससे भी स्टेन कर सेटें उससे और भी बेटर हो जाएगा यह हो गया है स्टेन हो गया जो एक्स्ट्रा है वह हमने निकाल देना है जो के हमें नहीं चाहिए यह जो जैसे हमने छोटील एची डाली है उसके चलिके होंगे प्लेवर चाहिए वो हमारे पास रडी है जी हम कर देते हैं साइड पर और अब हम इसमें डालेंगे दूर एक से तेल्लीटर हमने इसमें दूर डाल दिया है चीनी अब हम ने इसमें डाला था दूर दूट डालने के बाद हमने डाली इसमें चीनी, 200 ग्राम चीनी और आब हम इसे करेंगे बॉयल, इसे अच्छे से पकाएंगे, 10 से 15 मिनट अच्छे तरह बॉयल हो जाए तब तक इसे पकाएंगे, यह जो ठंडाई है हम रड़ी कर रहे हैं, यह बॉयल हो चुकी है, तो प्लै होली और ठंडाई का तो एक टूट रिष्टा है, जो तक ठंडाई ना हो, होली का मजा नहीं, होली पर ठंडाई एक में ड्रिंक है, जो की जरूरी होते जाती है, तो अब हम तियार करते हैं ठंडाई, इसे आप ठंडा करने के बाद, सब करें, तो लीजिए ठंडाई हमने जो है वो थंडी कर ली है फ्रिज में रखके तो अब हम इसे सब करेंगे दो से तीन चमच हम थंड़ाई डालेंगे एकदम चिल्ड वोटर तो ये थी आज की डिश थंड़ाई होली स्पेशल ऐसी बहुत सारी रेस्पीस को जाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें और कमेंट भी करें कमेंट में हमें बताएं हमारी डिशेज आपको कैसी लगती है फिर मिलता हूँ एक नई रेस्पीस के साथ तब तक के लिए बाई बाई